Hello friends, welcome back to my YouTube channel technical RNG. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में किस प्रकार से किसी भी album poster में dot line ऐड कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग देखते हैं, ढेर सारे एल्बम पोस्टर्स में dot line ऐड होता है और जो है बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव देखने में लगता है। सो फ्रेंड्स, आज मैं उसी के बारे में बात करने वाला हूं। यदि आप ऐसे ही रोचक Videos अपने मोबाइल फ़ोन में निरंतर पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब channel को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में मिलेगा घंटे का बटन, उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए जाने वाले सभी Videos की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। सो गाइज, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें अपने मोबाइल फ़ोन में Unicode पैड एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। Unicode पैड एप्लीकेशन आप हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, हम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हम जो है Unicode पैड एप्लीकेशन ओपन कर चुके हैं। आपको जो है Unicode पैड एप्लीकेशन ओपन करते ही अपने सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, हमें जो है यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए जाना है। नीचे की तरफ एकदम स्क्रॉल करते जाएंगे। हमें जो है यहाँ पे जब तक कि dot line वाला शेप ना मिल जाए तब तक हम जो है नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं कि हमारे पास जो है ये dot line मिल गया है। हम जो है इस dot line को यहाँ पे ऐड कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे जो है dot line ऐड कर चुके हैं। अब यहाँ कॉपी के बटन पे टैप करके हम जो है इसे कॉपी कर लेंगे। अब इसके बाद फ्रेंड्स, हमें जो है अपने दूसरे एप्लीकेशन Pixellab एप्लीकेशन में चलना है। यदि आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो उसका लिंक भी मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। फ्रेंड्स, आप लोग आसानी से जो है वहां से डाउनलोड कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, हम अपने उस एप्लीकेशन में चलते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में Pixellab एप्लीकेशन ओपन करते ही कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पे हम जो है इस न्यू टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए लेफ्ट साइड में डिलीट के आइकन पे टैप करेंगे और ओके कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, हम जो है अपने मोबाइल फ़ोन में जो कुछ banner डाउनलोड करके रखे हैं या बना के रखे हैं उसे हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। ऐड करने के लिए फ्रेंड्स, हम जो है राइट साइड में थ्री डॉट पे टैप करेंगे और यूज इमेज फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे। यूज इमेज फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद फ्रेंड्स, हम जो है अपने इस poster को जो है ऐड कर लेंगे। इस poster को ऐड करने के बाद सही के चिन्ह पे टैप कर देना है। सो फ्रेंड्स, अब जो है आपको जो है एक न्यू टेक्स्ट ऐड करना है। न्यू टेक्स्ट ऐड करने के लिए आपको जो है प्लस के चिन्ह पे टाइप करना है और टेक्स्ट पे टाइप कर देना है। यहाँ पे जो है आपके सामने एक न्यू टेक्स्ट ऐड हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ न्यू टेक्स्ट पे हमें जो है दो बार टाइप करना है। अब यहाँ पे हमें जो है अपने उस टेक्स्ट को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। यहाँ पे पेस्ट करने के बाद आप लोग देख पा रहे हैं कि हमारा जो डॉट है ये यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। सो फ्रेंड्स, हम जो है इसके कलर को कुछ चेंजिंग कर देंगे।
कलर को चेंज करने के लिए हम जो है ए वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे और यहाँ कलर पे जाएंगे और हम किसी प्रकार से इसके कलर को चेंज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे पास ये वाला कलर है तो हम इस कलर को जो है ऐड कर दिए। अब यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार से इंटरफेस, तो हम यहाँ पे जो है थोड़ा सा बढ़ा देंगे कुछ इस प्रकार से। अब आप लोग देख पा रहे हैं कि हमारे पास जो है ढेर सारे डॉट इकट्ठे हो चुके हैं, तो हम यहाँ पे जो है अब ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। अब यहाँ पे चाहे तो इसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं फ्रेंड्स, किसी भी कलर में, वो आपकी मर्जी से है। रेड हुआ या व्हाइट हुआ, ब्लू हुआ, किसी भी कलर में आप यहाँ पे जो है ऐड कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, हम इसके साइज को थोड़ा सा बड़ा कर देंगे, जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं। और हमारा जो है डॉट ऐड हो चुका है। उसके बाद फ्रेंड्स हम जो है यहाँ पे इसे लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद हम इसे फिर से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद फ्रेंड्स हम जो है इसे कुछ इस प्रकार से रोटेट करेंगे और यहाँ इस साइड में भी ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा जो है ऐड हो चुका है। फिर से हम जो है लेयर वाले ऑप्शन पे जाएंगे और इस ऑप्शन पे टैप करेंगे और कॉपी कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हमें जो है इस साइड में लाना है, यहाँ पे जो है यहाँ पे ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद हम इसे भी लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद इसे हम कॉपी कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, उसके बाद जो है हमें यदि नीचे की तरफ ऐड करना हुआ तो हम जो है नीचे की तरफ भी ला के यहाँ पे इसे कुछ इस प्रकार से एडजस्ट कर देंगे। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख ही पा रहे हैं कुछ इस प्रकार से हमारा जो है dot line ऐड हो चुका है। सो आई होप कि आप भी अपने मोबाइल फ़ोन में कुछ इस प्रकार से dot line ऐड कर पाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और एक प्यारा सा comment भी कीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे Videos आपके लिए रोज़ लाते रहते हैं। सो फ्रेंड्स, इसे सेव करने के लिए आपको सेव के आइकन पे टैप करना है और सेव एज इमेज पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ डिफ़ॉल्ट पे टैप करना है, अल्ट्रा सेलेक्ट करना है, सेव टू गैलरी में जो है टिक कर देना है। यह जो इमेज है आपकी गैलरी में आसानी से सेव हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, बस आज के लिए इतना ही था। तो आपको हम फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।